कानपुर में एक्सप्रेस को लेकर कई घटनाएं सामने आ रही हैं। वहीं आपको मैं बताऊं कि उत्तर प्रदेश के अनवरगंज कासगंज रूट पर कानपुर से भिवानी जा रही कालिंदी एक्सप्रेस रविवार रात पलटने से बच गई। ट्रैक पर भरा सिलेंडर रख ट्रेन को पटरी से उतारने की साजिश रची गई थी। बिल्हौर के बीच सौ किलोमीटर की रफ्तार से दौड़ रही ट्रेन जब सिलेंडर से टकराई तो तेज आवाज हुई। इसके बाद लोको पायलट ने इमरजेंसी ब्रेक लगाकर ट्रेन रोक दी। रेलवे और आर पी एफ अधिकारियों को घटनास्थल से सिलेंडर के अलावा कांच की बत्ती लगी बोतल, माचिस भी मिली और एक झोला मिला जिसमें बारूद जैसी कई सामग्री थी। वहीं बोतल में तरल पदार्थ बरामद हुआ। देर रात मौके पर ए टी एस और एस टी एफ पहुंच गई और घटना की जांच शुरू कर दी। अनवरगंज रावतपुर स्टेशन से होकर गुजरी कालिंदी एक्सप्रेस ने रात आठ बजे बर्राजपुर स्टेशन के आगे जैसे ही मुंडेरी क्रॉसिंग को पार किया तो लोको पायलट को इंजन से किसी चीज के टकराने की तेज आवाज सुनाई दी। ट्रैक पर भरा सिलेंडर रख ट्रेन पटरी से उतारने की साजिश रची गई थी। रेलवे, आर पी एफ और पुलिस अधिकारियों को घटनास्थल से सिलेंडर के अलावा कांच की बोतल, माचिस और झोला मिला। झोले में बारूद जैसी कई सामग्री थी। वहीं बोतल में एक जहरीला जैसा पदार्थ भी मिला जिसकी जांच की जा रही है। बारूद जैसे दिखने वाले पदार्थ के पैकेट जिस मिठाई की दुकान के कैरी बैग में मिले हैं, उस दुकान की जांच की जा रही है। कैरी बैग में छिबरामऊ की एक मिठाई की दुकान का नाम पता लिखा हुआ है, जहां पर जाकर पुलिस जांच करेगी। उसी के साथ साथ अस्पताल के पेट्रोल पंप की भी हो रही है जांच, क्योंकि मौके पर बाती लगी एक बोतल मिली है जिसमें ज्वलनशील पदार्थ मौजूद है। इसलिए पुलिस एक दूसरी टीम को घटनास्थल के आसपास के कई किलोमीटर के दायरे में मौजूद पेट्रोल पंपों की सी C T V footage check करने के लिए भी लगाया गया है, ताकि बोतल में पेट्रोल लेने वाले शख्स का पता लग सके। साजिशकर्ताओं ने जिस तरह से सिलेंडर को पटरी के बीच में हल्का गड्ढा कर रखा था, वह अगर फट जाता तो डिरेल होने के साथ ही ट्रेन के इंजन में आग भी लग सकती थी। हालांकि सिलेंडर की मजबूती ने साजिशकर्ताओं के इरादों को नाकाम कर दिया। फॉरेंसिक टीम का कहना है कि सिलेंडर पूरी तरह से ऊपर से चूर हो चुका है, लेकिन गैस नहीं निकली, वो फटा नहीं है। इस वजह से वहां पर बहुत बुरा हादसा होने से बच गया। इस पर बहुत सारे उपाय निकालने चाहिए, हर जगह सी सी टी वी लगा देना चाहिए, क्योंकि कई स्टेशन कानपुर में हैं और ऐसी साजिश लगातार सोची समझी करी जा रही है, तो इसका जल्द से जल्द पता लगना चाहिए, क्योंकि ये हादसे कानपुर में बहुत तेजी से बढ़ते जा रहे हैं। इसकी जांच शुरू हो गई है। तो अभी के लिए आप लोग अगर सफ़र कर रहे हैं ट्रेन से तो सावधान रहें, अपने कन्वेंस से जाएं और गाड़ी से जा सकते हैं, बस से जा सकते हैं, लेकिन जब तक कोई पकड़ा नहीं जाता, जांच चल रही है कि ऐसा क्यों हो रहा है, कौन कर रहा है, तब तक आप अपने लिए जागरूक रहें। इस कानपुर की खबर को लेकर आपका क्या कहना है, आप हमें कमेंट बॉक्स में बताइए। वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए ताकि और लोग भी जागरूक हो पाएं।
Ninety point oh F M लगा के।